वेलकम बैक तो दे ब्लस पॉइंट और आज में आप लोगों के लिए एक बहुत ही ऐसा प्रोड़क्त लेकर आई हूँ जो आपके बहुत काम आने वाला है यह एक मल्टी पॉफस प्रोड़क्त है जो कि आप तक्मील आप अपने तक्रीबन हर इक चीज जहां पर पानी के द पानी का दाग लग जाता है सबसे जादा पानी का दाग बाल्टियों में और नल पे लग जाता है जिसे छुडाना बहुत मुश्किल होता है हार्पी कंटिनुवस यूज करने से उसकी शाइन चली जाती है तो मैंने एक प्रोड़क्त ढूंदा और यह मुझे बहुत अच् इसको साल भर में मेरी यह दो गॉटली उस हो जाती है इसका नाम है ब्लुवक्सी स्टेइन रिमोवर मैं बता दू कि इसे मैंने एमजन पर से मंगाया है लेकिन आप इस पोस का स्क्रीन शॉट ले करके किसी भी पेंट की दुकान पे अप चले जाएंगे तो आपको यह बह दुकाने दुकाने हो भी काम कैसे करता है बहुत अच्छे तरीके सीं काम करता है आप इस क esfको करने का नाम पर चाह आती का यह बूसें पर शॉटाश नहीं है जैसे ऊ entfer Trump or ACIP metallic का जब आप यूस करें तों है उस एसे भी लिग़न से में आनकों पही लगता है और बदाश नह यह वाइफ वाइट सा होने लगेगा, अच्छे से उसे मल दीजिए और बस पानी से दोगे और आपकी चीज बिल्कुल फड़ा फड़ा चमकने लगेगी, मैं जिस बैल्ट में रहती हूं, डेली एंसीर और उसके आसपास के जितने भी शहर है, यहां का पानी इतना गंदा है कि सबसे पहले आपके जितने भी स्टील के बात्रूम फिटिंग्स हैं, वो पूरी बिल्कुल खराब हुजाती हैं, आपको लगता है बिल्कुल फाइट टू टेन यहां आप उसको चेंज ही कराना पड़ेगा, वो उतने गंदे हो जाते हैं, तो यह बहुत हैंडी प्रोड इसे अनलाइन भी वंगा सकते हैं, नहीं तो आप इसे भी पैम के दुकान से जाकर इसे खरीच सकते हैं, इंबर ट्राइब कीजेगा, तो यह देखिए यह नल है, जिस पे स्टील का नल है, और इस पे कितना जमा हुआ है, तो अब मैं आपको इस पे पानी के दाग ब्लू ऑक्सी को डालना है जैसे ही आप डालेंगे तो यह देखिए वाइट वाइट ऑक्सीजन बबल जिसमें निकलने लगते हैं और जहां जहां साफ करना है वहां वहां बस अब गिराते जाएए या तो फिर आप इससे सीधे स्क्रबर पर लगा करके भी इस पर मल सकते हैं और आप जैसे ही लगाएंगे वैसे ही इस स्क्रबर से चारो और आपको इसे जहां जहां आपको चुडाने हैं वहां वहां इस तरीके से आप मलते जाएंगे तो आप देखिए जैसे ही आप मलना स्टार्ट करेंगे बहुत ही अपनी आप ही पानी के दाग दब्बे दीरे चूटना स्टार्ट हो जाएंगे इसके बाद आपको मलने के बाद इसे पांच मिनिट यूं ही छोड़ देना है और पांच मिनिट के बाद आपको फिर इसी स्क्रबर से इसको रगड़ना स्टार्ट करना है इस तरीके से तो जो बचे-कुचे दाग धब्बे हैं वो भी छूटने लगेंगे उपर नीचे चारो और आप रगड़ दीजे उपर के एक साइट पे मैंने नहीं लगाया है ताकि आपको मैं डिफरेंस दिखा सकूँ इसके बाद सिंपली आपको इस पर पानी डालना है यह देखिए पानी ब्राउन ब्राउन कलर का छूट करके नीचे गिर रहा है यह देखिए अच्छे से से हाटों से मल दीजिए और यह देखिए आपके सामने है वही यह टाप है जिस पे पानी के इत्ते दाग धबेते यह बिलकुल नए जैसा चमकने लगा है और ये देखिए, एक दम बगएर महनत के एक दम मिरर फिनिश में आपका बिलकोल नया टाप रेड़ी है और यहाँ मैंने उपर के साइड में आपको दिखा देती हूं कि उपर के साइड पे मैंने नहीं लगाया था तो वो कैसा है तो आप डिफरेंस देख सकते हैं तो एक बार ये प्राड़क्ट जरूर ट्राइ कीजिएगा ये देखिए उपर का वैसे के वैसे ही दाग धबे हैं यहाँ पे मैं नहीं लगाई थी इसे लगा करके मैं साफ करूँगी तो ये भी उसी की तरह साफ हो जाएगा तो एक बार ये प्राड़क्ट आप ट्राइ जरूर करें